राज्यसभा सांसद kapil sibal ने बुधवार को BJP पर बड़ा हमला बोला। सिब्बल ने दावा किया कि 2014 से भ्रष्टाचार का आरोप झेल रहे 25 विपक्षी नेता BJP में शामिल हुए। इनमें से 23 को राहत मिल गई है। कांग्रेस समेत तमाम विपक्षी दल लगातार यह आरोप लगाते आ रहे हैं कि BJP एक वॉशिंग मशीन बन गई है, जिसमें भ्रष्ट नेताओं के जाते ही उन पर लगे सारे दाग धुल जाते हैं। विपक्ष का कहना है कि BJP में शामिल होने पर नेताओं पर दर्ज भ्रष्टाचार के केस बंद हो जा रहे हैं। दरअसल kapil sibal की तरफ से एक खबर के जरिए यह दावा किया गया। हालांकि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर ट्वीट करते समय सिब्बल ने इस खबर को शेयर नहीं किया। राज्यसभा सांसद ने कहा, विपक्ष के खिलाफ BJP का राजनीतिक विमर्श, कथित भ्रष्टाचार, फिर भी भ्रष्टाचारियों को गले लगाओ। तो देखिए, ये आरोप सिर्फ kapil sibal नहीं लगा रहे हैं, ये विपक्षी पार्टी लगा रही है। हर नेता का कहना है कि जितने भ्रष्टाचारी थे, जिनका नाम पहले BJP की लिस्ट में था, अब वो BJP में शामिल हैं और सभी दूध के धुले हो गए हैं।
kapil sibal ने BJP से एक सवाल पूछा है और उन्होंने ये कहा है, ये सवाल पूछ करके कि कृपया ये बताइए कि ये जो 25 भ्रष्टाचार आरोपी के विपक्षी नेता थे, तो इन नेताओं को आपने जो है, अ, आरोप, अ, BJP में शामिल किया और शामिल करने के बाद 25 में से 24 लोगों को, बल्कि सच बात तो है 23 लोगों को आपने राहत भी पहुंचा दी। देखिए, kapil sibal एक अधिवक्ता है, वो ऐसे अनर्गल आरोप पर विश्वास नहीं करते हैं। हालांकि लगातार, अ, जो है आरोप लग रहे थे, अ, BJP पर कि BJP जो है एक वॉशिंग मशीन है और वो ऐसा दाग धो देती है, इस तरीके के बड़े आरोप BJP पर लग रहे थे। लेकिन kapil sibal ने जनरल आरोप नहीं लगाया, जनरल सवाल नहीं किया है, बल्कि एक कॉन्क्रीट बात की है कि 2014 से लेकर के अब तक 25 विपक्ष के भ्रष्टाचार से आरोपी नेताओं को आपने BJP में शामिल कर लिया। और उसके बाद उन्होंने ये भी आंकड़ा दिया कि 23 लोगों को आपने राहत पहुंचा दी। अब राहत किस प्रकार से? किसी का मुकदमा वापस हो गया, किसी की जमानत हो गई, किसी को जो है, अ, पेंडिंग में डाल दी गई, किसी की फाइल दाब दी गई, इस तरीके से आपने राहत पहुंचाई है। तो उन्होंने कहा कि जब आप भ्रष्टाचार के खिलाफ कर रहे हैं। और इसलिए kapil sibal ने इस समय ये बयान और दिया है क्योंकि अभी रुद्रपुर में प्रधानमंत्री ने और आज ही और कल राजस्थान और मुजफ्फरनगर में अमित शाह ने बयान दिया, भ्रष्टाचारियों को जेल जाना पड़ेगा, भ्रष्टाचारियों के खिलाफ हम नहीं झुकेंगे। तो kapil sibal ने कहा कि ये क्या मामला है कि जब आप भ्रष्टाचार के खिलाफ ऐसी आवाज़ उठा रहे हैं और उनको रख रहे हैं, तो ये भी है। और उसमें जब भी खास तौर से अजित पवार जो महाराष्ट्र के थे, जिसमें दो रोज पहले कहा गया सत्तर हजार करोड़, प्रधानमंत्री ने भी खुद कहा, और वो जब आए तो वो डिप्टी सीएम भी बन गए हैं। और अब कभी-कभी जवाब आता है BJP को, बड़ा अच्छा जवाब देते हैं। BJP के लोगों से पूछो कि भाई ये बताइए कि आप ऐसा क्यों कर रहे हैं, तो कहते नहीं नहीं कानून अपना काम करेगा। अब कब करेगा, कैसे करेगा, तो उसका जवाब kapil sibal ने कहा कि आपने तेईस लोगों को राहत भी दे दी। ऐसे पश्चिम बंगाल में जिनको भ्रष्टाचार के आरोप में गिरफ्तार किया गया, उनको भी जब पार्टी में BJP में शामिल कर लिया गया तो उनके ऊपर भी सारे आरोप खत्म हो गए। तो ये एक सवाल खड़े किए हैं kapil sibal ने। अब देखना है कि इस सवाल का जवाब क्या है, लेकिन इस सवाल का जवाब पहले हमने सुना था कि अमित शाह ने भी कहा कानून अपना काम करेगा, चार्जशीट अपनी होगी और जो होगा वो बख्शा नहीं जाएगा, लेकिन कब होगा, कैसे होगा, ये देखने की बात है।
बिल्कुल बिल्कुल, तो आरोप लगातार BJP पर ये लगते जाए, अगर वो नहीं होती है तो उनकी गिरफ्तारी हो जाएगी। उसी तरफ kapil sibal कहते हैं कि जो भी इनकी पार्टी में शामिल होता है उसके बाद वो दूध का धुला हो जाता है। तो लगातार आरोप लग रहे हैं।